भारतिय स्टेट बैंक खेलों को प्रोसाहित करने के लिए समय समय पर प्रदेश्वा अखिल भारतिय स्तर के टूनामेंट का आयोचिन करता रहता है। सबी साथियों का बहुत-बहुत सवागत और आभार सुस्टेट बेंक ओफ इंडिया देशका संबसे बड़ा बैंक सिर्फ बैंकिंग नहीं मैंकिंग के अलावा अपनी CSR इस बुर्मीका को भी निर्भा करता रहा है और इसके अलावा स्पोर्स को प्रोमूट करने के अंदर भी स्टेट बैंक उफिंडिया लिज़ा आगे रहा है स्टाफ के लिये भी State Bank of India ने बहुत सारे initiative लिए जाते रहे हैं जिसमें से एक sports की activities को बड़े स्थर पर organize करना भी है इसका purpose दो हैं एक ये है कि staff के अंदर एक team bonding हो staff physically mentally healthy रहे एक दूसरे से जुड़े वो साथ ही sports को भी promote किया जाए जैसा कि अभी KK Singh सामने बताया लखनाओ सरकल को हाकी का game खोस करने की जिम्यदारी दी गई है State Bank of India टोटल साथ activities को साथ sports को organize कर रहा है इस वर्ष जिसमें से हाकी का खेल हमें मिला है हमें इस बात का गोरव है क्योंकि लखनाओ से लखनाओ ने हाकी की टीम को इंडियन हाकी टीम को बहुत सारी विभूतियां दी है और हमें उम्मीद है कि आज जब हम हाकी के खेल को लखनाओ की धर्ती पर और गिनाइस करेंगे State Bank of India की तरफ से तो लखनाओ वासियों को यहां के खेल प्रेमियों को हाकी के बारे में और उनका उत्सा बढ़ेगा उनकी रूची बढ़ेगी काफी बड़े स्तर पर इसे किया जा रहा है दस स्टेट से हाकी की टीम सा रहे हैं तीन तारिक से इसकी शुरुवात होगी छे तारिक को सेमी फाइनल होगा साथ तारिक को फाइनल होगा मुझे उमीद है कि सिर्फ बैंक कर्मी ही नहीं हमारे ग्रहाक और जनरल पब्लिक पी जो की खेल में रूची रखती है शायद यहां आकर इसका अनंद उठा सके आगे भी हमारा बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इस परकार की गतियों दियों को जारी रखेगा और हम जितने भी हमारे प्लेयर्स आ रहे हैं उनके लिए छे तारिक को हम स्वियम उनसे इंटरेक्ट भी करेंगे ताकि उनका उत्सावर्दन किया जा सके सभी टीम का क्योंकि कोई भी टीम यहां सिर्फ जीतने के लिए नहीं आ रहे है टीम आ रहे है खेलने के लिए और हमारे लिए हर टीम मेंबर एक सो साथ लोग होंगे दस स्टेट से सुला सुला लोगों की टीम आ रहे हमारे लिए हर टीम मेंबर बहुत महपूरन है वो सिर्फ खेलने के लिए आ रहा है वो जीतने के लिए नहीं आ रहा है और स्टेट बैंक की तब से खेलने के लिए आ रहा है तो हम छे तारीक को पूरी हमारी सीम से उनका उसावर्दन करने के लिए उन्हें यहां फेलिसिटेट भी करेंगे, उनके साथ समीव इतीत करेंगे, ताकि वो जब यहां से जाएं तो अच्छी यादे लेकर जाएं, लखनौ शहर के बारे में अच्छी यादे लेकर जाएं, कोशिश की जा रही है कि उन्हें लखनौ के बारे में ज़्यादा से जादा जानकारी द जासे के और जब वो जाएं तो लखनाव शहर के लिए मीठी याले साथ लेकर जाएं आप सब लोग आए आपका बहुत बहुत आभार